नमस्कार, ओमी आयरुवेदा में आपका स्वागत है आज मैं आपको लीज थेरपी यानि जलो का थेरपी के बारे में बताऊंगा लीज थेरपी कैसे करते हैं और लीज थेरपी के क्या आइदे हैं आयुरुवेद के अनसार लीच में ऐसे गुण होते हैं जो असुद रक्त को चूशती है और सुद रक्त आते ही खुद छोड़ देती हैं इस दोरान पेसिंट को कोई भी दिकत नहीं होती लीच थेरपी का परियोग आखों के गंभीर पिमारियों में जैसे आरपी, रेटिनाटिस, पिग्विन्टोसा, गुलुकोमा, नाइट ब्लाइडनेस, बलेरी बीजन, आखों से बार बार पानी आना, आखों में खुजिली होना, मायोबिया यानि निकट दिरिष्टी दोस, ह पिरिकोज अलसर, नौन हिलिंग घाव, डैपटीज के कारण सालों साल पुराने न भरने वाले घाव, इसमें घाव के आसपास के छोटी-छोटी कोशिकावों तक बलड सप्लाई नहीं हो पाता, जिसके कारण घाव बर नहीं पाते, उस जगा पर लीच लगाने से लीच व और वहां पर अपना लार यानि सलाइबा छोड़ देती है, जिसके कारण वहां पर बलड सप्लाई बढ़ जाता है और गाव आसानी से भर जाता है, और एलोपीसिया अर्थराइटिस आदि में लीच तरेपीस से बहुत जल्दी आरा मिलता है, धन्याबाद